Hello friends, Shadlovelife में आप सबका स्वागत है। नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड अस्सलाम वालेकुम। <laughs> आज है वेडनेसडे बट मैं आई हूँ जेरीज। <laughs> जी हाँ, आज ट्यूसडे नहीं है, फिर भी जेरीज आई हूँ क्योंकि मुझे लेना था बनाना। और ये इसलिए लेना है क्योंकि मुझे अजहान के स्कूल से कॉल आया था कि he is not feeling well और मुझे उसको पिकअप करने के लिए जाना है। So I am going to pick him up from school. ज़्यादा कुछ नहीं, उसको I think थोड़ा सा डायरिया हुआ है विच इज़ फाइन। तो मुझे बनाना पिकअप करना था बिकॉज डायरिया में banana is a very good thing. और वो क्यों है वो हम आपको बाद में बताएंगे, बट अभी फ़िलहाल मैं जा रही हूँ अजहान को लाने के लिए स्कूल से। मैंने अजहान को पिक कर लिया है। Azhan, do you want to go inside the house? Where do you want to go? Where do you want to go? You want to go outside? Huh? You want to go outside? <laughs> You want to go inside the house? No? <laughs> Outside? <laughs> What are you going to do outside? You are sick today. You got a sick leave from school. <laughs> You want to play <laughs> after getting a sick leave? Huh? Azanu? <laughs> There's no bus. <laughs>
Azhan को स्कूल से मैं लेके आके उसे बनाना दिया खाने के लिए, जो मैं जेरी से लाई थी। और मैंने कहा था आपको इसके मैं फ़ायदे बताऊंगी। ये देखिए, ये है उसके फ़ायदे। ये आपके स्टमक प्रॉब्लम को ठीक करता है। अगर आप एनीमिक हो, पाइल्स है, किडनी डिसऑर्डर है या पीरियड्स के प्रॉब्लम है, आर्थराइटिस है, उस सब के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। प्लस आपके आँख के लिए, आपके बोन्स के लिए भी बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो बनाना ज़रूर रोज़ खाएं। बट जानना ज़रूरी है कि बनाना को किस स्टेज में खाना चाहिए। और ये देखिए, जब वो अंडर राइप होता है या एग्जैक्टली इस स्टेज में होता है राइप में, तब तक ये खाना ठीक है। जैसे ही इसमें काले दाग आने शुरू हो जाते हैं, इसमें और कुछ नहीं बचता, बस शुगर रहता है, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो अगर आप डायबिटिक हैं तो कच्चे केले खाइए, उसके ज़्यादा फ़ायदे हैं कि इसमें हाई एंटीऑक्सीडेंट होता है और फाइबर ज़्यादा होती है और शुगर कम होती है। तो इसका ध्यान ज़रूर रखें कि किस स्टेज में बनाना खाना ज़रूरी है और किस स्टेज में नहीं खाना चाहिए।
आज शाम को हम चले गए थे Costco क्योंकि हमें कुछ कुछ सामान लाने थे। तो मैंने सोचा, जैसे मैंने आपको बताया था, हर बार Costco जाऊंगी तो ज़रूर आपको एक आयल दिखाऊंगी। तो आज मैंने सोचा मसाले के आयल ये कवर करती हूँ, जैसे हम बोलते हैं spices. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने डिफरेंट टाइप के spices हैं। और देखिए ये है ब्लैक होल पेपर, जिसे हम काली मिर्च कहते हैं। और ये आ, सबसे अच्छी बात है कि इसकी मैं सारे सामान लेती हूँ यहाँ पर जो रहता है इस आइल में, और इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है। तो ये है ब्लैक पेपर। इसका और एक भी मिलता है जो आ, आ, आपको ग्राइंड ग्राइंडर के साथ मिलता है। तो ये जैसे है तो आप ब्लैक पेपर, ये साइड में ग्राइंडर है तो आप इसको रिफ़िल करके फ्रेश ब्लैक पेपर को ग्राइंड कर सकते हैं। बट इसके साथ और एक ऑप्शन है कि आप पाउडर ले लें, अगर आपको ग्राइंड नहीं करनी है और जल्दी में है तो इसका पाउडर भी मिलता है आपको। तो ये तीन टाइप के हैं। और फिर ये है पिंक सॉल्ट। पिंक सॉल्ट यानी हिमालयन सॉल्ट जैसे हम बोलते हैं, और कहते हैं कि नॉर्मल सॉल्ट से ज़्यादा अच्छा होता है पिंक सॉल्ट खाना। ये सेहत के लिए ज़्यादा अच्छा है। उसमें हमें आ, सही मात्रा में आपको आ, आ, सोडियम मिलता है, ठीक है। तो आप अगर ये पिंक सॉल्ट अगर आपको मिलती है, मैं भी लाई हूँ पिंक सॉल्ट, मैं तो अभी और एक दरदरा सॉल्ट भी लेके आई हूँ, बट मेरे पास हिमालयन सॉल्ट भी है। और ये अपना नॉर्मल सी सॉल्ट है जो आपको हम लोग को मिलता है, आ, तो यहाँ पर वो भी अवेलेबल है। और ये है क्रश रेड पेपर फ्लेक्स। ये आप किसी भी, जैसे आप अगर एग बना रहे हैं उसमें डाल सकते हैं, कोई मीट बना रहे हैं उसमें डाल सकते हैं। और ये है सिनेमम। सिनेमम तो आपको पता ही है, दालचीनी जिसे हम बोलते हैं, ये पाउडर की बहुत ही अच्छा है। ये मैं ला, लाती हूँ, यूज़ करती हूँ। ये बहुत प्योर लगता है और अच्छा ही लगता है। और ये सिनेमम अगर आपको डायबिटीज़ है तो सिनेमम पाउडर आप रोज़ खाइए, या फिर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं, आपको नहीं चाहिए कि आपका शुगर लेवल बढ़े या शुगर लेवल कंट्रोल में रहे, तो सिनेमम ज़रूर खाएं। और वो था अनियन फ्लेक्स जो मैंने आपको दिखाया। ये है ओरेगानो। ये सब एक्चुअली आपको मैरिनेशन में हेल्प करता है कि आप कुछ खाना बना रहे हैं, चिकन बना रहे हैं, आप ये सब डालिए, पनीर बना रहे हैं, कुछ भी। ये थोड़ा वेस्टर्न स्टाइल में होता है, बट ये अनियन चॉप हुआ और ओरेगानो हुआ, और जैसे यहाँ पर अभी मैं दिखाने वाली हूँ गार्लिक भी हुआ या पार्सले हुआ, ये सबको मिला के अगर आप बनाएंगे खाना तो बहुत ही यमी बनता है। ये सारा मैं यूज़ करती हूँ और यहाँ से ही लेती हूँ। तो ये देखिए, ये गार्लिक पाउडर, जैसे जिंजर पाउडर आती है, गार्लिक पाउडर आती है, आप कोई कोफ्ता बना रहे हैं तो आप उसमें डालिए और देखिए उसकी डिफरेंट टेस्ट आती है।
आ, ये देखिए ये है गार्लिक सॉल्ट। अगेन आप जब हम स्टेक बनाते हैं या कोई ऐसा ही different you know western style बनाते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये सिराचा है, जैसे अपना लाल मिर्च होता है वैसे ही है, थोड़ा तीखा है बट इसका फ्लेवर थोड़ा डिफरेंट आता है, थोड़ा बारबेक्यू टाइप आता है। और
ये देखिए, ये है बेगल जो यहाँ पे एक ब्रेड टाइप बनता है, उसकी सीजनिंग है ये। ये आप ऊपर से डाल सकते हैं बेगल के ऊपर और टेस्ट अच्छी आती है। ये है हल्दी। जी हाँ, इसकी यहाँ की जो हल्दी होती है बहुत ही अच्छी लगती है। ऐसा लगता है कि उसको जैसे अपना इंडिया में पहले उसको भून के पीसते हैं वैसे ही बहुत प्योर लगता है। और ये है ट्रफल। ये मैंने कभी यूज़ तो नहीं किया है, पर अगर आपने किया है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं इस इसे आप किस में डालते हैं और इसका क्या बनाते हैं। और ये भी मेरे लिए, ये है vanilla beans, pure vanilla beans. Obviously हमें लिक्विड मिलता है बट ये बहुत ही अच्छा होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। और ये ऑर्गेनिक वनीला बीन्स है तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही टेस्टी होता है। और ऑब्वियसली ये है ज़ीरा पाउडर, अपना क्यूमिन सीड का, और ये भी बहुत ही अच्छा है, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। मुझे इंडियन स्टोर से ज़्यादा अच्छी ये ज़ीरा और हल्दी और यहाँ के जो spices है वो अच्छे लगते हैं। और ये है टाको सीजनिंग, जैसे हम अपना आ, रोटी बनाते हैं भाजी के साथ, मुझे टाको वैसे ही लगता है, बस उसको हम मिला देते हैं और कुछ चीज़ें डालते हैं। तो ये टाको सीजनिंग। और ये है मॉन्ट्रियल स्टेक। जैसे मैंने कहा स्टेक में इसमें मेथी होती है, नमक होती है, पेपर होती है, और इसको मीट पे लगाते हैं और ग्रिल करते हैं और बहुत अच्छा बनता है। और ये है हॉट हनी सीजनिंग। अगर ये मैंने यूज़ नहीं किया है बट अगर आपने यूज़ किया है ज़रूर कमेंट करें और मुझे ज़रूर बताएं।
सो, हम Costco से लाए अंडे जो कि कुछ हफ्तों से मिल नहीं रहे थे, तो ये है वाइट एग्स और नीचे है हम ऑर्गेनिक एग्स, और साथ में लाए हम चिकन ड्रम स्टिक। उसके साथ हम लाए हैं एक स्क्रबर जो कि हमने शार्क टैंक में देखी थी, और इसकी खासियत ये है कि ये ठंडे पानी में कड़क हो जाती है और गर्म पानी में सॉफ्ट। तो अगर कोई ज़्यादा गहरा स्टेन है जो आपको निकालना है तो आप ठंडा पानी में इसे कड़क बना के यूज़ करें। और ये सिर्फ बर्तन नहीं, बहुत जहाँ जहाँ आप कोई भी क्लीनिंग के लिए सिंक क्लीन करना है, फर्श क्लीन करना है, किसी भी चीज़ में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैं पहली बार लाई हूँ, मैं इसे यूज़ करूँगी और अपना रिव्यू ज़रूर बताऊँगी कि ये कैसा था इसका। और ये है ऑब्वियसली पपाया, दस डॉलर की आती है, बट वो था फ्लैक्स सीड। और ये है ओट्स। यूजुअली मैं स्टील कट ओट्स प्रेफर करती हूँ, बट फरहान ये लेके आए थे ट्राई करने के लिए, बट मुझे इससे पहले इसका शुगर और कैलोरी लेवल देखना है। बट सिंस ये ब्रेकफास्ट है, you can take high calories, but फिर भी मैं थोड़ा कॉन्शियस रहती हूँ, सो देखते हैं मैं यूज़ करूँगी कि या नहीं।
तो ये था मेरा आज का दिन। <laughs> अजान is feeling better, अभी उसको बनाना दिया, बट हाँ थोड़ा टाइम लगेगा। और यहाँ का स्कूल का रूल है कि अगर आपको ऐसे भेजते हैं स्कूल से तो 24 आवर्स या 48 आवर्स तक मॉनिटर करना पड़ता है। तो अजहान कल स्कूल घर पे ही रहने वाला है, स्कूल नहीं जाएगा। ये अच्छे रूल्स होते हैं ताकि बच्चों के, बाकी बच्चों को ये इम्पैक्ट ना करे, इसलिए वो ये सारे रूल्स रखते हैं, which is fine. और मैं तो खुश हूँ क्योंकि अजहान एक और दिन घर पे रहने वाला है। <laughs> तो I hope आपको बनाना के फ़ायदे और नुकसान पता चले कि किस स्टेज में उसे खाना है। और मैंने देखा है साउथ में ज़्यादातर लोग बनाना कच्चे खाते हैं, तो which is why now I understand कि क्यों खाते हैं, क्योंकि इसके ज़्यादा फ़ायदे कच्चे में होते हैं। तो ये पॉइंट आप ज़रूर रखिएगा नोट करके। जैसे मैंने कहा, दालचीनी एक बहुत ही अच्छा सोर्स है। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं दालचीनी खा लीजिए ताकि आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहे। Doesn't matter you are diabetic और doesn't matter you are non diabetic, दालचीनी अच्छा होता है। um, और um, और मैं बताना चाहती थी वो स्क्रबर, वो उसका रिव्यू मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि कैसा रहा। तो थक गई हूँ, लेट हो गया है, बट आपसे कनेक्ट करना ज़रूरी है। um, तो I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा। आप अगर इनमें से कोई भी मसाला या कोई भी spices यूज़ करते हैं, कुछ रेसिपी बनाते हैं, तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए, uh, मैं भी ट्राई करूँगी। सो, आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़, शब खैर, नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड चाओ।